नमस्कार, आप देख रहे हैं KNEWS और मैं हूं आपके साथ आकांक्षा मिश्रा। सबसे पहले तो आप सभी का स्वागत है हमारी इस खास पेशकश में जिसका नाम है LIVE WITH LANKESH। समस्याएं हमारे जीवन का अभिन्न अंग होती हैं। इन समस्याओं से हमें कई बार निजात नहीं मिल पाता, जिसकी वजह से हमारे दैनिक जीवनचर्या में बहुत प्रभाव पड़ता है। इन समस्याओं से निजात पाने के लिए आज हमारे पास स्टूडियो में मौजूद हैं लंकेश जी, जिनसे आप फोन करके अपनी समस्याओं के समाधान के बारे में जान सकते हैं। लगातार हमारे फोन नंबर्स फ्लैश होंगे इस लाइव के दौरान और एक घंटे में आपके अंदर समय है कि आप अपनी सारी समस्याओं का समाधान हमारे आचार्य जी से ले सके। तो आचार्य जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास पेशकश में LIVE WITH LANKESH में।
धन्यवाद।
कई बार ऐसा होता है कि हमारे साथ समस्याएं इतना ज्यादा जुड़ जाती हैं जिसकी वजह से हम बहुत परेशान हो जाते हैं। कई सारी समस्याएं होती हैं, चाहे वो वैवाहिक हो, आर्थिक हो या दैनिक हो, कोई सारी भी समस्या होती है जिससे हम परेशान हो जाते हैं। तो सबसे पहले इस समस्या में सबसे पहला मुद्दा जो हमारा होगा वो ये होगा कि जो वैवाहिक जीवन से जुड़ी समस्याएं होती हैं, कई बार हमारे यंग एज के जो लोग होते हैं जिनको कई सारी वैवाहिक जीवन की समस्याएं होती हैं, शादी नहीं हो रही होती है, तो इसके लिए कोई खास उपाय बताइए ना कि जिससे कई सारे लोगों को इससे प्रेरणा मिल सके कि हाँ, कि हमारी शादी नहीं हो रही तो हमको कैसे इस समस्या से निजात मिलना चाहिए।
आकांक्षा जी, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जो हमारा जीवन है उसमें जिस जब कुंडली पर हम चर्चा करते हैं या अपने नाम के आधार पर चर्चा करते हैं तो वहां पर एक मुख्य चीज निकल करके आती है हमारी कुंडली का सप्तम भाव।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
जो सेवेंथ हाउस हमारी कुंडली का होता है वो कहीं ना कहीं हमारे पार्टनर को शो करता है, उसके बारे में दर्शाता है। अगर हमारा सप्तम भाव से पीड़ित है या वहां पर कोई दोष उत्पन्न हो रहा है या ग्रहण दोष उत्पन्न हो रहा है तो हमारे वो विवाह में देरी उत्पन्न करता है, या हमारा यदि विवाह हो भी गया है तो हमारा आपसी जो समन्वयन है वो नहीं बन पाता, हम आपसी समरसता में नहीं रह पाते, हम लोगों में वो प्रेम नहीं रहता।
हम्म। हम्म।
तो हमारी कुंडली का जो सप्तम भाव है वो स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है।
हम्म।
तो जिन भी लोगों के विवाह में देर हो रही है वे सबसे पहले तो इस चीज पे ध्यान दें कि उनकी कुंडली का जो सप्तम भाव है वो किस स्थिति में है, वहां पर कोई दोष तो नहीं है, या सप्तम भाव से आपका काल सर्पदोष बन रहा हो, या वहां पर सूर्य के साथ में राहु हो, या चंद्रमा के साथ में केतु हो, या गुरु के साथ में राहु हो, तो इस प्रकार के जो ग्रह होते हैं, जो दोष बनते हैं, वो कहीं ना कहीं एक हानि उत्पन्न करते हैं, विवाह में देरी कराते हैं और थोड़ा सा जो कष्ट होता है वैवाहिक जीवन में वो उत्पन्न होता है, जिस कारण से लोगों को मानसिक परेशानियों का भी सामना करना पड़ता है और भी कई प्रकार की जो परेशानियां होती हैं जो उनके पार्टनर के माध्यम से उत्पन्न होती हैं, उसको देखते हुए चलना चाहिए, क्योंकि कोई भी उपाय बगैर हम अपनी कुंडली और ग्रहों को जाने बगैर नहीं कर सकते।
हम्म। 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 जी। जी। हम्म। जी।
हम अगर साधारणतया जो भी उपाय हमारे चल रहे हैं, हमने वो देखा और कॉमन उपाय जो होते हैं उन उपायों को हमने किया, तो वो कहीं ना कहीं हमें कष्ट देते हैं और उसके कुछ दुष्परिणाम भी हो सकते हैं।
हम्म। तो फोन लाइन पे सबसे पहले दर्शक हमारे जुड़ चुके हैं बेंगलोर से पुरुषोत्तम जी, जो पूछेंगे अपना सवाल। जी पुरुषोत्तम जी।
मैं पूछना चाहता हूँ कि मैं, मेरे दो बेटे हैं।
जी पुरुषोत्तम जी।
मैं छोटे बेटे ने मेरे साथ बहुत बढ़िया व्यवहार किया था, अभी तक ठीक चल रहा था।
जी।
अचानक दिसंबर के बाद में ऐसी क्या पोजीशन हो गई कि वो अपने बाप को गालियां देने लगे।
हम्म।
अचानक से कैसे हो सकती है चीजें, कैसे हो सकती हैं? मतलब
अपना पुरुषोत्तम जी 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 देखिए पुरुषोत्तम जी, कहीं ना कहीं जो आपके संतान में जो ग्रह उत्पन्न हो रहे हैं वो मंगल से जुड़े हुए उत्पन्न हो रहे हैं, तो आपको चाहिए कि आप मंगल से जुड़े हुए कुछ उपाय करें जो आपको संतान सुख और संतान से जुड़े हुए जो भी बाधाएं उत्पन्न हो रही हैं उनको वे दूर कर सके।
हाँ।
तो आपके लिए एक उपाय यह है कि आप हनुमान जी के मंदिर में सोमवार के दिन आपको रामचरितमानस और एक तुलसी की माला का दान करना चाहिए और श्री हनुमान जी से आपको ये प्रार्थना करनी चाहिए कि हे पवन पुत्र, जिस प्रकार से आपने लक्ष्मण के प्राण बचाए उसी प्रकार से आप हमारे जीवन में समरसता लेकर के आइए ताकि हमारा पारिवारिक प्रेम आपस में बना रहे। ऐसा करने से आपको शुभता प्रदान होगी और आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं।
आचार्य जी, जैसा कि पुरुषोत्तम जी ही नहीं, आजकल हम देख रहे हैं कई ऐसी जगहों पे कि कई बार सुनने को मिलता है कि बच्चों ने माँ बाप को घर से निकाल दिया या फिर उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं कर रहे हैं, तो ये एक तरीके से किसी ग्रह नक्षत्र के चलते होता है या किस तरीके से ये इस तरह की समस्याएं सामाजिक हमें दैनिक जीवन में देखने को मिलती हैं?
देखिए, इसमें दो चीजें हैं।
हम्म।
ग्रहों का तो जुड़ाव हर जगह है।
जी।
जिस प्रकार के ग्रह आपकी कुंडली में हैं उसी के आधार पर चीजें होती हैं।
हाँ जी।
यदि हमारा जो संतान भाव है, जो हमारा पंचम भाव है, जो हमारा संतान और शिक्षा से जुड़ा हुआ होता है, अगर वहां पर दोष उत्पन्न हो रहा है, वहां पर यदि राहु विराजमान है, शनि की दृष्टि पड़ रही है, या उसके अलावा केतु वहां पर है, या गुरु चंडाल योग बन रहा है, गुरु और बृहस्पति का साथ में होना, इस प्रकार से अगर योग बन रहे हैं तो कहीं ना कहीं हमारी जो संतान से है वो आपसी वैमनस्यता जो है वो अच्छी नहीं हो पाती।
हम्म। हम्म।
तो हमें चाहिए कि उस भाव से जुड़े हुए जो भी उपाय हैं वो करते रहना चाहिए। लेकिन ऐसा कहा जाता है, हमारे शास्त्रों में भी ये चीज विदित है कि हम अगर देखते हैं कि हमारा जो पंचम भाव होता है वो कहीं ना कहीं सूर्य से जुड़ा हुआ होता है।
जी।
तो जिन भी लोगों को संतान से जुड़े हुए कष्ट उत्पन्न हो रहे हैं उन्हें चाहिए कि वे भगवान सूर्य देव की आराधना करें। प्रतिदिन उगते हुए सूरज को वे जल में लाल रोली डाल करके उन्हें अर्घ दें। ऐसा करने से उनकी जो पारिवारिक समस्याएं हैं वे दूर होती हैं। भगवान सूर्य से प्रार्थना करनी चाहिए कि हे भगवान सूर्य, हमारे जीवन में जो भी कष्ट आ रहे हैं उन्हें आप दूर करें। ऐसा करने से हम निरंतर आगे बढ़ते चले जाएंगे और हमें सफलता मिलेगी।
तो हम बात कर रहे थे शादियों से जुड़ी कि अगर किसी व्यक्ति की शादी नहीं हो रही है, वो बहुत दिनों से परेशान है, तो इसके लिए उसको क्या उपाय करने चाहिए?
देखिए, विवाह में जब हमारी देरी उत्पन्न होती है तो हमें अपने, हमने, मैंने आपको बताया कि सप्तम भाव देखना चाहिए। सप्तम भाव कहीं ना कहीं शुक्र से जुड़ा हुआ होता है, तो हमें शुक्र से जुड़े हुए उपाय करने की हम देवी जी के मंदिर में जाकर के श्रृंगार का सामान चढ़ाते हैं या वहां पर जाकर इत्र चढ़ाते हैं, या शुक्रवार को हमें हनुमान जी के मंदिर जाकर के वहां पर चमेली के तेल का दिया जलाना चाहिए, सफेद पुष्प चढ़ाना चाहिए।
जी। हम्म। जी। हम्म।
ऐसा करने से हमारी जो विवाह बाधा है वो दूर होती है।
अच्छा, विवाह बाधा तो दूर हो गई, लेकिन अभी ये है कि अगर विवाह के बाद, चलिए अपनी बात को यहीं रोकेंगे हम, क्योंकि हमारे साथ दूसरे दर्शक जुड़ चुके हैं।
जी।
जफरपुर से नीरू फोन लाइन पर हैं।
जी। जी।
जी नीरू जी, अपना सवाल पूछिए।
सवाल जी, मेरा पति बिना मतलब के गुस्सा करा जी सारी बात।
जी। देखिए, क्रोध की अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं वहां पर आपके नाम के आधार पर जो आपका सप्तम भाव है वहां पर वो शनि ग्रह से थोड़ा सा आ, कष्ट में आ रहा है और वहां पर आपको चाहिए, आपके लिए एक बहुत अच्छा उपाय है कि शनिवार के दिन आप शिव मंदिर में जाएं और वहां पर जाकर के आप वहां पर अदरक चढ़ाएं और अदरक चढ़ाने के साथ वहां पर थोड़ा सा मट्ठा भी चढ़ाएं, ताकि हम अपनी जो जो कष्ट हैं वो वे भगवान को द्रव्य के माध्यम से उनको बता सकें, उनको अर्पित कर सकें कि हे प्रभु, मेरे जीवन में, हमारे सप्तम भाव में जो आ, कर्कशता आ रही है, जैसे अदरक होती है वो उसमें हल्की सी कर्कशता होती है, मट्ठा होता है वो खट्टा होता है, तो हमारे जीवन में जो खटास आ रही है उन्हें आप दूर करें। ऐसा आप इसको रेगुलर वे में लेकर के आइए और लगभग आप हर शनिवार इसको आप कीजिए। आप देखेंगे कि आपको पांचवें शनिवार के बाद से लाभ आना चालू हो जाएगा। जो भी आपके जीवन में कष्ट हैं, यदि आपके पति का क्रोध बहुत बढ़ रहा है तो वो धीरे धीरे करके शांत होने लगेगा। भगवान शिव पे आप सभी की पर भगवान शिव की कृपा बनी रहे।
तो आगे भी हम लोग समस्याओं का समाधान जानेंगे आचार्य जी से, लेकिन यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
तो ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारी इस खास पेशकश में जिसका नाम है LIVE WITH LANKESH। Phone call पे हमारे साथ जुड़ गए हैं नितेश बड़ौदा से, जानेंगे इनकी क्या है समस्या। जी नितेश, लगता है संपर्क टूट चुका है, कोई बात नहीं, हम आगे बढ़ते हैं और समाधान जानते हैं पंडित जी से। तो पंडित जी, हमारा ये शादियों पे बात कर रहे थे, तो हमारा सवाल ये है कि कई बार पति पत्नी के बीच में वैचारिक मतभेद होते हैं जिसके कारण कई बार लड़ाइयां होती हैं, विचार नहीं मिलते हैं, लाख कुंडलियां मिलाई जाएं उसके बाद भी कई बार ऐसा होता है लड़ाई झगड़ा और बाद में तलाक तक की नौबत आ जाती है, तो इनसे कैसे बचना चाहिए?
जी। हम्म। देखिए, सप्तम भाव जो होता है वो हमारे पार्टनर का होता है।
हम्म
हमें सेवेंथ हाउस का अपने विशेष ध्यान रखना चाहिए।
हम्म
अगर हमारी कुंडली नहीं है या और भी ऐसी कई समस्याएं होती है कि हमारी कुंडली नहीं बन पाती, कि हमें अपनी कुंडली के बारे में पता नहीं है, तो हमें विवाह के उपरांत एक बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि अगर हमारे पार्टनर के साथ में अगर हमारा तालमेल कहीं अच्छा नहीं हो पा रहा है तो हमें एक बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि हम आपस में मिलजुल कर किसी बात का रास्ता निकालें।
हम्म हम्म माफ कीजिएगा पंडित जी, आपको यहाँ रोकना चाहेंगे।
जी
हमारे कॉलर जुड़ चुके हैं अशोक, जो कि Lucknow से हैं, पूछिए अपना सवाल।
जी
मैम जो है हमारे यहाँ शादी हमारे लड़के की हुई तब से बहू आई बड़ा कलह चल रहा घर में।
जी अशोक जी, देखिए एक चीज मैं आपको बताऊं, बहुत सीधी सी और एकदम प्रत्यक्ष बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि बहू जो है एक लक्ष्मी का रूप होती है, घर में आपके आई है तो, और आपको ऐसा महसूस होता है कि उसके आने से अगर थोड़ी सी टेंशन उत्पन्न हो रही है या कलह हो, तो ऐसा कहीं कुछ नहीं होता। लेकिन हमें एक बात का ध्यान देना चाहिए कि अगर किसी दूसरे घर से कोई बेटी अपना पूरा परिवार छोड़ करके हमारे घर में आई है तो हमें थोड़ा सा एडजस्ट करना चाहिए, उसकी बातों को समझना चाहिए और अपनी बातें उसको समझानी चाहिए। बात नंबर दो, अगर आपको ऐसा महसूस होता है कि ग्रह थोड़े से उस कन्या के खराब हो, हो सकते हैं जिस कारण से नेगेटिविटी उत्पन्न हो रही है, तो आप एक काम करें, आप बृहस्पतिवार के दिन जो आपके घर में बहू आई है उस बहू से आप एक केले का पेड़ लगवाइए। ऐसा करने से आपके परिवार में शुभता उत्पन्न होगी और जो आपके घर में नेगेटिविटी उत्पन्न हो रही है, आपस में लोगों के वाद विवाद बढ़ रहे हैं या कुछ कार्य में कुछ कमी आई है, तो ऐसा करने से आपको बहुत लाभ मिलेगा। आपके लिए शुभकामनाएं हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद अशोक जी हमारे साथ फोन लाइन पे बने रहने के लिए। तो बात हम कर रहे थे कि अगर वैवाहिक जीवन में कटुता आ जाए और वैचारिक मतभेद होने लग जाए तो उसके लिए क्या समाधान करना चाहिए?
जी तो हमें ये चाहिए कि हम उस दिन को या जिस दिन हमारा विवाह हुआ हो, जिस उस तारीख को हम निकालें और उसको कैलेंडर में चेक करें कि उस दिन दिन कौन सा पड़ा।
हम्म।
सपोज उस दिन सोमवार पड़ा था, तो हम पति पत्नी उस दिन एक साथ बैठकर भगवान सत्यनारायण की कथा सुने और प्रसाद को ग्रहण करें। उस दिन उस दिन आपको तिथि नहीं देखनी है, ग्रह नहीं देखना है, वार नहीं देखना है, अपना दिन निकालना है किस दिन आपका विवाह हुआ था।
हम्म।
उस दिन आप बैठ करके पति पत्नी भगवान सत्यनारायण की कथा सुने।
हम्म।
ऐसा करने से हमें जो आज का कलयुग चल रहा है उसके आधार पर हमारे विचार आपस में खुलते हैं, हमारी आपस में जो कठोरता है वो दूर होती है और हम निरंतर प्रेम से अपने जीवन का यापन करने लगते हैं।
बात पति पत्नियों की हो रही है तो कई बार ऐसा भी होता है कि पतियों को शिकायत होती है पत्नियों से कि तुम शादी से पहले काफी अच्छे से बर्ताव करती थी, जब हमारी नई नई शादी हुई थी तुम मत, मतलब मृदुभाषी थी और अब तुम कटु बोलती हो।
जी जी जी।
इस बारे में आगे चर्चा करेंगे, लेकिन इससे पहले हमारे साथ जुड़ चुकी हैं किरण हरियाणा से, जो पूछेंगे अपना सवाल।
जी जी।
जी किरण।
हाँ जी गुरु जी प्रणाम।
हाँ जी, सदैव प्रसन्न रहे आप।
हाँ जी, लड़की के बारे में पूछना सर, शादी कब तक होगी और घर और बर अच्छा मिले इसके लिए उपाय सर।
हाँ, बच्चे का नाम क्या है आपके?
प्रियंका गर्ग।
जी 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 जी, ठीक है। मैं आपको बताता हूं प्रियंका की अगर हम आधार पर अभी बात करते हैं तो तो आपको ये मैं बताऊं कि इनके जो योग बनने चालू होंगे वे जुलाई के आसपास से इनके विवाह के योग बनते दिखाई दे रहे हैं। और आपको एक उपाय करना चाहिए प्रियंका के लिए। प्रियंका से, से आपको चाहिए कि आप एक रोटी में थोड़ी सी मलाई और हल्दी रख करके प्रियंका से गौ माता को खिलाएं। ऐसा उपाय करने से प्रियंका के जो विवाह में बाधा उत्पन्न हो रही है वे वे बाधाएं दूर हो जाएंगी और एक अच्छा परिवार प्रियंका को मिलेगा। आपके लिए और आपके पुत्री के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।
तो पंडित जी, हम बात कर रहे थे कि वैवाहिक जीवन में कई बार ऐसी शिकायतें आ जाती हैं पति पत्नी के बीच में, जिसमें वो शिकायत आपस में करते हैं कि पहले तुम ऐसी थी, बाद में तुम ऐसी हो गई।
हम्म जी।
तो ये जो वैचारिक मतभेद होने के साथ साथ ये जो बदलाव होते हैं स्वभाव में, वो किस दोष के कारण होते हैं?
देखिए, कई बार चीजें ऐसी होती हैं कि विवाह की जो पहले दिन की स्थिति होती है वो जीवन के अंत तक बरकरार रहती है।
जी।
हम कई बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। हम अपने जो चीजें हैं, जो भी हमारी चीजें हैं, वे हम अपने पार्टनर के ऊपर थोपे नहीं। पहला तो हमें ये प्रयास करना चाहिए, ये सुझाव है, ये सलाह है। और किसी भी चीज में हमें आपसी सलाह से काम करना चाहिए। और अगर हमारी आपसी सलाह नहीं हो पाती, विवाह के शुरुआत में बहुत प्रेम था और अंत तक आते आते वहां पर जो समस्याएं उत्पन्न होने लगती हैं, जो विवाह में कटुता उत्पन्न होने लगती है, उसके लिए हमें काम करना चाहिए कि जो भी स्त्रियां हैं, स्त्रियों को चाहिए कि वे 11 दिन लगातार तुलसी के पेड़ लगाएं और जो पुरुष जातक हैं, पुरुष जातकों को चाहिए कि वे 11 दिन तक लगातार जिस समय पर उनकी जो पत्नी है वे तुलसी का वृक्ष लगा रही हैं, उस समय पर उनको चाहिए कि वे जो है उस समय पर निर्जन स्थानों पर रेगुलर 11 दिन बरगद का पेड़ लगाएँ। ऐसा करने से उनके जो भी समस्याएँ उनके वैवाहिक जीवन में उत्पन्न हो रही हैं वे निश्चित तौर पर दूर होती चली जाएँगी।
तो आचार्य जी से आगे भी जानेंगे समस्याओं के हल, लेकिन यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारी इस खास पेशकश में। हमारे साथ फोन लाइन पे हमारे नए अलग से दर्शक जुड़ गए हैं जिनका नाम है तुक्का, जो कि बीकानेर से है। जी तुक्का जी, लगता है संपर्क कट गया है। तो हम बात कर रहे थे वैवाहिक जीवन के ऊपर, तो आज वैवाहिक जीवन के ऊपर खास चर्चा चल रही है और उससे जुड़े कई सारे पहलू हमारे सामने आ रहे हैं।
जी।
ऐसा ही होता है कई बार कि वैवाहिक जीवन में सब कुछ ठीक ठाक चल रहा होता है और अचानक से हमें शिकायतें आने लगती हैं कि जिसकी वजह से कलह क्लेश हमारे दैनिक जीवन में बढ़ जाता है।
हम्म।
तो ऐसा ही बताइए कि आचार्य जी, इन वैवाहिक जीवन में कलह क्लेश को कम करने के लिए क्या करना चाहिए हमें?
हम्म। मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही आपको एक उपाय बताया था, उसमें जिसमें मैंने बताया था कि स्त्रियों को चाहिए कि वे 11 दिन तक लगातार तुलसी के वृक्ष लगाएँ और पुरुषों को चाहिए कि वे 11 दिन तक लगातार आपको निर्जन स्थान पर एक बरगद का वृक्ष लगाना है।
हम्म जी। हम्म।
ऐसा करने से आपको एक विशेष मानसिक शांति मिलेगी और जो आपके जीवन में खटास उत्पन्न हो रही है वो दूर होती चली जाएगी।
हम्म।
और इसके साथ साथ एक प्लस पॉइंट, इसके साथ साथ सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि यदि आपके जीवन में जो धन की कमी आ रही है, चाहे वो पति के माध्यम से हो या पत्नी के माध्यम से हो, धन की कमी और खर्च अधिक, इस चीज कंट्रोल करने के लिए, बैलेंस बनाने के लिए,
हम्म। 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 माफ कीजिएगा पंडित जी, आपको यहाँ रोकना पड़ रहा है।
जी जी जी
शुभा मित्रा हैं हमारे साथ, उन्नाव से जुड़ चुकी हैं मिश्रा, शुभा मित्रा।
जी
हाँ जी।
हाँ जी, पूछिए।
हाँ जी, हम अपने बच्चे के विषय में पूछना चाहते हैं आचार्य जी से।
जी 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 बच्चे का नाम बताएँ।
बच्चे का नाम राहुल मिश्रा है, डेट ऑफ बर्थ छः जनवरी उन्नीस सौ चौरानबे।
ठीक है, तो इसके बारे में क्या चीज जानना चाहते हैं आप?
इसके स्वास्थ्य और भविष्य के विषय में जानना चाहते हैं।
जी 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 देखिए, आपको अगर हम बच्चे के स्वास्थ्य के बारे में बताएँ तो बच्चे के स्वास्थ्य के आधार पर एक चीज निकल करके आ रही है कि कहीं ना कहीं बच्चे को जो जो सर्दी की जो स्थितियाँ हैं, वो जो चंद्रमा है वो उसका बच्चे का कमजोर हो रहा है। तो आपको चाहिए कि बच्चे को रेगुलर तौर पर आपको दही का टीका लगवाना है। रेगुलर तौर पर बच्चे को आप दही का टीका लगवाइए और ये उपाय आपको शनिवार से चालू करना है। शनिवार से प्रारंभ करके 41 दिन तक नित्य प्रति बच्चे को आप दही का टीका लगाएँ और उसके साथ में यदि आप उसके भाग्य को प्रबल करना चाहते हैं तो <clears throat> आपको रोटी पे गुड़ रख करके आप बच्चे से गौ माता को खिलाएं। ऐसा करने से बच्चे का स्वास्थ्य और भाग्य दोनों उत्तम होगा। आपके बच्चे के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशीर्वाद।
तो बात हम कर रहे थे वैवाहिक जीवन के, के ऊपर। तो कई बार वही मैंने आपसे बोला ना, कई बार ऐसा होता है कि पति पत्नी जब बाहर रहते हैं तो कलह क्लेश नहीं होता है, और जब वो घर में रहते हैं तो कलह क्लेश बहुत सबसे ज्यादा होने लगता है। तो इससे बचने के लिए क्या करना चाहिए?
देखिए, एक चीज मैं आपको बताऊं, जो ग्रहों की स्थितियां होती हैं, जब हम ग्रह में हो, जब अपने हम घर में होते हैं तो हमारे जो नेगेटिव ग्रह होते हैं वो ज्यादा एक्टिव होते हैं।
हम्म हम्म
इस कारण से ये जो आपका प्रश्न है बहुत ही सटीक और वैज्ञानिक प्रश्न है।
जी।
तो जब हम घर में होते हैं तो हमें इस चीज का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि जो हमारे घर में नकारात्मकता उत्पन्न हो रही है तो क्यों उत्पन्न हो रही है।
हम्म
हमें इस बात पर थोड़ा सा गौर करना चाहिए कि किन बातों पर हमारा झगड़ा हो रहा है, हम उन बातों पर ध्यान दें और उससे जुड़ी हुई, सपोज हम धन को लेकर के झगड़ा करते हैं आपस में, घर के बाहर है तो वो झगड़ा नहीं होगा।
हम्म हम्म
अगर हम घर के अंदर है और धन को लेकर के झगड़ा हो रहा है तो हम अपनी कुंडली का द्वितीय भाव देखें और द्वितीय भाव देख करके यानी सेकंड हाउस देख करके हम सेकंड वहां पर रहने वाले वहां की राशि और ग्रह से जुड़े हुए उपाय कर दें, हमें निश्चित लाभ मिलेगा।
और हमारे नए कॉलर जुड़ गए हैं शीला प्रयागराज से, जो पूछेंगे अपना सवाल। शीला पूछिए।
हेलो, मेरा बेटा है विवेक।
जी पूछिए।
हेलो।
जी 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 शीला जी प्रश्न पूछें आप अपना।
जी, हम यही चाहते हैं हमारा लड़का एक है विवेक, मानसिक संतुलन सही नहीं है, पढ़ता है, पढ़ाई में मन नहीं लगता है।
बच्चे का नाम बताएं, बच्चे का नाम बताइए,
विवेक।
क्या नाम है बच्चे का?
विवेक, वो
विवेश,
विवेक नाम है।
विवेक,
विवेक विवेक विवेक।
हाँ जी।
देखिए कहीं ना कहीं आपको विवेक जी के लिए जो इनके जो पंचांग और षटकोण कुंडली बन करके आ रही है इनकी, उसके आधार पर सिंह लग्न निकल करके आ रही है, जो कहीं ना कहीं आप अब आप ये आप समझ लीजिए कि इनका सूर्य ग्रह जो है वो किसी पापी ग्रह से पीड़ित हो रहा है या फिर कहीं ना कहीं पितृदोष से भी इनको कष्ट हो रहा है। तो आपको चाहिए कि आप रविवार के दिन प्रातःकाल सूर्य गर्म ना हो पाए, सूर्य के गर्म होने से पहले सूर्य का हमारे वातावरण में होना उपस्थित है, आ, मतलब जरूरी है। तो आपको चाहिए कि आप रविवार के दिन 11 मछलियां सूर्योदय के समय ले जाकर के बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। ऐसा करने से इनका जो मानसिक संतुलन है वो भी अच्छा हो जाएगा और जो बाधाएं उत्पन्न हो रही हैं शिक्षा से जुड़ी हुई या किसी और चीज से जुड़ी हुई, वे सब दूर हो जाएंगी। आपके पुत्र के लिए आशीर्वाद।
बहुत बहुत धन्यवाद शीला जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो हम बात कर रहे थे कि वैवाहिक जीवन में जब हम घर में होते हैं तो कलह क्लेश बढ़ जाता है और जब बाहर होते हैं तो हमें शांति प्रतीत होती है।
जी
तो ये इसके पीछे की वजह तो आपने बता दी कि ऐसा ऐसा होता है, उपाय भी बता दिए। तो इसके रोकथाम के लिए हमें खास और क्या करना चाहिए? किसी देवता की पूजा या कुछ ऐसा?
जी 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 तो आपको अगर आपके घर में ऐसा आपको महसूस हो रहा है कि हमारे घर में अगर हम घर में हैं तो वहां पर नेगेटिविटी ज्यादा उत्पन्न हो रही है या हम आपस में झगड़ते, तो हमें चाहिए कि हम अपने घर में एक शिव परिवार की स्थापना करें।
जी। हम्म।
हमें शिव परिवार में भगवान शिव, बाबा गणेश जी, कार्तिकेय जी, पार्वती जी और नंदी बाबा, इन सभी लोगों को स्थापित करें और उनका नित्य पूजन करें।
हम्म।
नित्य पूजन आप अगर इकतालीस दिन तक करें तो आपके वैवाहिक जीवन में, उसके साथ में जो भी आपके परिवार में जो झगड़े विवाद उत्पन्न हो रहे हैं, जो नकारात्मकता उत्पन्न हो रही है, एक दूसरे को देखने की इच्छा नहीं होती। हम लोग बाहर हैं तब तक ठीक है, लेकिन घर में आते ही एक दूसरे के प्रति अगर कटुता उत्पन्न हो रही है तो हमें चाहिए कि हम अपने घर में शिव परिवार की स्थापना करें, उनका नित्य प्रति इकतालीस दिन तक उनका पूजन करें और उसके बाद भी पूजन उनका कंटिन्यू रखें।
हम्म।
लेकिन ऐसा करने से इकतालीस दिन के अंदर अंदर आपको आराम मिल जाएगा और जो भी समस्याएं आपकी उत्पन्न होती दिखाई दे रही हैं वे धीरे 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 करते करते कम हो जाएंगी।
और हमारी फिर से एक दर्शक जुड़ गई हैं सुमित्रा, जो कि बीकानेर से हैं, पूछेंगे अपना सवाल।
जी,
सुमित्रा पूछिए।
हेलो।
हाँ जी, पूछिए अपना सवाल।
नमस्कार मैम।
नमस्ते।
मैडम मैं पूछना चाहती हूँ, मेरे भाई की डेट ऑफ बर्थ है एक जनवरी उन्नीस सौ बानवे।
उनका नाम बताएं आप,
श्रवण राम।
क्या नाम है उनका?
श्रवण।
रमन,
श्रवण श्रवण।
श्रवण नाम है।
श्रवण नाम है।
सर उसकी मतलब शादी के योग्य है और कब होगी?
देखिए, श्रवण जी के आधार पर अगर हम इनकी पंचांग कुंडली और षटकोण कुंडली के आधार पर चर्चा करें तो यहां पर भी वही समस्या उत्पन्न हो रही है कि शनि ग्रह से इनकी कुंडली पीड़ित है, ये जातक शनि ग्रह से पीड़ित है।
श्रवण राम।
तो आपको चाहिए, या ये जातक अगर ये उपाय कर सके तो उनको चाहिए कि वे हनुमान जी के मंदिर में शनिवार को जाकर के वे ये अगर ये जातक जाते हैं तो ये शनि मंदिर जाएंगे, और अगर इनके स्थान पर आप जाती हैं या कोई स्त्री जाती है तो वो शिव मंदिर जाएंगी। वहां पर जाकर के श्वेत पुष्प और अदरक चढ़ाएं। ऐसा करने से जो विवाह में बाधा उत्पन्न हो रही है वो निश्चित तौर पर दूर हो जाएगी। आपके लिए बहुत बहुत आशीर्वाद।
विवाह में बाधाएं उत्पन्न होती हैं तो ये किसी पर्टिकुलर ग्रह की वजह से होती हैं, किसी खास वजह से होती हैं या फिर कुछ और इनका योग होता है?
देखिए, योग की अगर हम बात करें, योग के आधार पर हमने आपको प्रारंभ में ही बताया था कि जो हमारी कुंडली का सप्तम भाव होता है, सप्तम भाव के आधार पर ही हम अपने विवाह का या अपने पार्टनर के बारे में सोच सकते हैं और उस पर जो विश्लेषण होता है वो विश्लेषण किया जाता है।
जी। हाँ जी, हम्म, बिल्कुल,
अब हमें एक चीज पर गौर करना है कि हमारी कुंडली का सप्तम भाव किन किन ग्रहों से पीड़ित हो रहा है।
हम्म
यदि वहां पर चंद्रमा की राशि है और अगर चंद्रमा वहां पर पीड़ित हो रहा है तो हमें चाहिए कि हम अपने दाहिने हाथ के अंगूठे में एक चांदी का छल्ला धारण कर लें।
हम्म।
ऐसा करने से चंद्रमा बली होगा और हमें उसकी पॉजिटिविटी मिलेगी। उसके साथ में अगर वहां पर राहु से पीड़ित है तो हमें चाहिए कि हम मछलियों को बहते जल में प्रवाह करें। अगर वो जातक वहां पर शुक्र ग्रह से पीड़ित है तो हमें चाहिए कि हम कन्याओं को सफेद मिठाई करें, खिलाएं, उनको वस्त्र दान करें। ऐसा करने से जो हमारे जीवन में, जो वैवाहिक जीवन में जो बाधाएं उत्पन्न हो रही हैं वे धीरे धीरे एक एक करते करते दूर होती चली जाएंगी और हमारा विवाह एक योग्य व्यक्ति से हो जाएगा और जो भी समस्या हमारे जीवन में उत्पन्न हो रही हैं वे one by one, one by one करते करते हमारे जीवन से दूर हो जाएंगी।
और हमारे साथ जुड़ चुके हैं घनश्याम गुप्ता जी जो कि औरैया से हैं, पूछेंगे अपना सवाल।
जी
जी घनश्याम जी पूछिए।
हेलो।
हाँ जी पूछिए।
हाँ मैडम ये है कि हम इस समय बहुत परेशान चल रहे हैं,
जी
तो
जी किस आ, क्या समस्या उत्पन्न हो रही है घनश्याम जी आपको? आप उससे रिलेटेड प्रश्न पूछिए।
हमको एक काम करते हैं लेकिन आमदनी तो ठीक होती है, लेकिन उसके बाद बचता कुछ नहीं है।
आ, क्या क्या अच्छा अच्छा सेविंग्स आपकी नहीं हो पा रही है। आपका प्रश्न ये है कि आपकी सेविंग्स नहीं हो पा रही।
हम्म।
तो घनश्याम जी आपके लिए बहुत ही, ही एक सुंदर उपाय है कि बुध ग्रह कहीं ना कहीं आपकी जो पंचांग और षटकोण कुंडली बनकर के आ रही है उसमें बुध ग्रह आपका बहुत कमजोर दिखाई दे रहा है। तो बुध ग्रह से आपको उपाय करना चाहिए। आपको चाहिए कि आप किन्नरों को पान खिलाएं। अगर आप किन्नरों को पान खिलाते हैं या अगर आपको ऐसा करने में असमर्थता उत्पन्न होती है तो आपको चाहिए कि दूर्वा आप ले लें जो गणेश जी पर चढ़ाई जाती है, और वो आप बुधवार को दो बार, दिन में दो बार बुधवार को आप गौ माता को दूर्वा खिलाएं। ऐसा करने से आपके दशम भाव में जो दोष उत्पन्न हो रहा है वो दूर हो जाएगा और आपकी आमदनी भी ठीक हो जाएगी और आपकी व्यापार में भी वृद्धि होगी। आपके लिए शुभकामनाएं व आशीर्वाद।
वैवाहिक जीवन में आचार्य जी कई बार ऐसा होता है व्यक्ति को संतान सुख नहीं मिल पाता, जिसकी वजह से कई बार उसकी आ, आ, आपस में ही नहीं बैठती है, आपस में एक दूसरे को दोष देने लगते हैं। तो संतान सुख ना होने की वजह से क्या कई बार ऐसा होता है कि ग्रह दोष इसके लिए बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं या पता हो?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ग्रह दोष बिल्कुल रिस्पॉन्स है।
हाँ जी।
हमें जब भी हम कुंडली देखते हैं तो कुंडली में जो हमारा पंचम भाव होता है वो हमारा संतान से जुड़ा हुआ हुआ होता है।
जी।
हमें संतान का सुख कैसा मिलेगा, संतान होगी तो कैसी होगी, ये हम पंचम भाव से इसका प्रिडिक्शन करते हैं। तो जो हमारा पंचम भाव है वो कहीं ना कहीं सूर्य से जुड़ा हुआ होता है। अब हमें इस चीज पे गौर करना है कि हमारी कुंडली में लग्न कौन सी है और हमारा पंचम भाव कहां पर आ रहा है। अगर हमारे पंचम भाव में शनि की दृष्टि पड़ती है या पंचम भाव में हमारा राहु है तो कहीं ना कहीं इस प्रकार से संतान बाधा हमें उत्पन्न होती दिखाई देती है। तो इस बाधा को दूर करने के लिए हमें भगवान सूर्य की उपासना करनी चाहिए और पति पत्नी को ऐसा चाहिए कि वे गंगा स्नान करें बिल्कुल मध्य दोपहर में, एक बार 12 बजे का समय होना चाहिए, सूर्य 90 अंश पे होना चाहिए, वे वहां पर जाकर के स्नान करें और अपने पूर्वजों से क्षमा याचना करें। ऐसा करने से उनकी संतान बाधाएं दूर होगी।
और हमारी अगली कॉलर जुड़ चुकी हैं, गोरखपुर से हैं गुड़िया, पूछिए अपना सवाल।
हाँ। हेलो।
जी गुड़िया जी पूछिए।
हाँ, हमें बाबा से जानना है कि मतलब बहुत तबीयत खराब रहता है।
हम्म हम्म।
कोई बात।
आप स्वास्थ्य संबंधी जो भी समस्याएं हैं उनसे आप थोड़ा सा ग्रसित लग रही हैं गुड़िया जी। चलिए मैं आपको एक बहुत ही उत्तम उपाय बताता हूं कि जो भी स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं आपको उत्पन्न हो रही हैं उसके लिए आपको चाहिए कि आप चंद्रमा के उपाय करें। आपको पूर्णमासी के दिन चांदी के पात्र में दूध का सेवन करें और आपको कच्चे दूध का टीका नित्य प्रति मस्तक पे और कंठ पे लगाना है। कच्चे दूध का टीका आप मस्तक पे लगाइए और कंठ पे लगाइए। और आपको चाहिए उसके अलावा कि आप थोड़ा सा शहद का भी सेवन करें। शहद का सेवन आपके लिए अति उत्तम है। ऐसा करने से आपकी जो स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हैं उनसे आपको निजात मिलेगी और आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं व आशीर्वाद।
बहुत बहुत धन्यवाद गुड़िया जी हमारे साथ फोन लाइन पे बने रहने के लिए। तो हमारा सवाल अभी आगे बढ़ रहा है, इसी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे कि वैवाहिक जीवन में कई बार ऐसा होता है कि दोषारोपण के चलते कई बार पति पत्नी में इस बात पे भी मतभेद होता है कि तुम बहुत बीमार रहती हो, तुम पहले एक्टिव थी, पहले बहुत ज्यादा मतलब काम ज्यादा अच्छे से कर लेती थी और अब तुम्हारा मन नहीं लगता काम को करने के लिए।
जी। हम्म।
तो ये किसी ग्रह दोष के चलते होता है, तो इसको शांत करने के लिए क्या करना चाहिए?
हम्म, बिल्कुल। देखिए, हमारे अगर हम अपनी स्वयं की कुंडली पर बात करें, हमारी अपने स्वयं की जो कुंडली का सप्तम भाव है, अब हमें यह देखना है कि वो सप्तम भाव कितना एक्टिव है।
हम्म। हम्म।
हम इस चीज पर ध्यान से सोचें और देखें, किसी पर भी दोष या आरोप लगाने से पहले हमें अपनी चीजों को देखना चाहिए कि हमारी चीजें कहां तक सही हैं।
हम्म।
हमारी कुंडली का जो सप्तम भाव है, अगर वहां पर कोई दोष उत्पन्न होता है, कोई समस्या उत्पन्न हो रही है, वहां पर पापी ग्रह विराजमान है, राहु हैं या केतु हैं या इस प्रकार के ग्रहों की या शनि की दृष्टि पड़ रही है, तो उससे नकारात्मकता जो उत्पन्न हो रही है, हमें चाहिए हम उस ग्रह से जुड़ा हुआ उपाय करें, उसकी शांति करें, तो उससे हमको निश्चित लाभ होगा।
हम्म। हम्म। और हमारे दर्शक जुड़ चुके हैं कुंदन, जो कि उत्तराखंड से हैं, जानेंगे इनका सवाल क्या है। जी कुंदन बताइए।
प्रणाम मैम, ये मैं मुझे अपने प्रणाम गुरुजी, ये मुझे अपने लड़के के बारे में जानना था।
हाँ जी, सदैव प्रसन्न रहे।
इसका नाम है काव्यांश।
काव्यांश।
हाँ, 2016 इसका जन्म है
जी
हम्म।
और जून महीने का है।
जी
एक बज के इकतीस मिनट का इसका टाइम है।
जी।
तो इसके बारे में आगे क्या होगा, कैसा होगा, ये काफ़ी बीमार बीमार का क्या है, बीमारी आगे ज़्यादा तो नहीं रहेगी, भी अभी सही चले।
देखिए, अब मैं काव्यांश के बारे में आपको बताता हूं, सिर्फ दो चीजें मैं आपको बताता हूं, इन चीजों का विशेष ध्यान रखिएगा कि काव्यांश जी की कुंडली में जो कहीं ना कहीं अगर आपको बताएं जो सुख का भाव आ रहा है वो थोड़ा सा पीड़ित है, स्वास्थ्य संबंधी थोड़ी सी समस्याएं बनी रहेंगी और क्रोध और चिड़चिड़ापन बच्चे में थोड़ा सा बढ़ रहा है। तो आपके लिए एक विशेष उपाय है, आप नित्य प्रति भगवान श्री कृष्ण को आप मक्खन और मिश्री का भोग लगाएं और भगवान से प्रार्थना करें कि हे प्रभु हमारे शिशु को जल्दी स्वस्थ कर दीजिए। उसके अलावा आपको चाहिए कि आप नित्य प्रति कुत्तों को मीठी रोटी खिलाएं, ये आपको खिलानी है। अगर आप ऐसा करते हैं तो ये समझिए बहुत ही कम समय में आपके शिशु को स्वास्थ्य लाभ होगा और जो उसका चिड़चिड़ापन, जो क्रोध बढ़ रहा है वो धीरे धीरे करके शांत हो जाएगा और आपको निश्चित तौर पर ये समझिए कि शिशु जो है वो स्वस्थ ही दिखाई देगा। शुभकामनाएं और आशीर्वाद आपके लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ फोन लाइन पे बने रहने के लिए। तो बात अगर वा तो आ, अच्छा, हम अपनी बात को यहीं पे रोकेंगे।
जी
पंजाब से परविंदर सिंह हमारे साथ जुड़ चुके हैं फोन लाइन पर, जो कि अपना सवाल पूछेंगे आपसे।
जी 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 परविंदर जी अपना प्रश्न पूछें आप।
परविंदर जी पूछिए।
जी मेरे भैया को नौकरी नहीं मिलती, इसी के लिए पूछना था।
जी जी भैया का नाम क्या है आपके?
भैया का नाम है सुखविंदर सिंह।
सुखविंदर।
जी।
देखिए सुखविंदर जी की अगर हम कुंडली की बात करें तो यहां पर एक चीज निकल करके आती है कि उनके कर्म कर्म भाव जो है वो कहीं ना कहीं चंद्रमा और मंगल के साथ में और वहां पर जो बृहस्पति है वो उनको कहीं ना कहीं थोड़ी सी रुकावटें दे रहा है। तो उनको चाहिए कि वे दूध और केसर का तिलक लगाना चालू करें। थोड़ी सी केसर अपने हाथ पे ले, उसमें एक बूंद दूध डाल करके उस केसर का वो तिलक लगाना चालू करें। इनको निश्चित तौर पर लाभ मिलेगा। और उसके साथ साथ इनको चाहिए कि ये विकलांग पशुओं की सेवा करें। यदि ये विकलांग पशुओं की नित्य प्रति सेवा करते हैं तो आप ये समझ लीजिए इनकी जो नौकरी की, जो कर्म क्षेत्र की समस्या है, वो निश्चित तौर पर आपको देखने को मिलेगा कि दो महीने के अंदर आपको कोई शुभ समाचार मिलेगा। आपके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं व आशीर्वाद।
बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ फोन लाइन पे जुड़ने के लिए। तो यहाँ हम अपने दर्शकों को एक बार फिर से याद दिलाना चाहेंगे, लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पे हमारे नंबर फ्लैश हो रहे हैं। आपके पास बहुत बड़ा मौका है हमारे साथ फोन लाइन पे जुड़कर पंडित जी से अपने सवाल के जवाब जानने का। तो यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, चर्चा आगे भी जारी रहेगी। ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारी इस खास पेशकश में जिसका नाम है LIVE WITH लंकेश। आपको एक बार फिर से याद दिला दूं, फोन कॉल्स आपके आप कर सकते हैं। सिर्फ एक फोन की दूरी पर आपकी हर समस्या का समाधान करने के लिए आचार्य जी यहाँ पर मौजूद हैं स्टूडियो में। तो आप फोन करिए और अपनी समस्याओं का समाधान जानिए। तो फोन लाइन पे हमारे साथ अजय जी जुड़ गए हैं जो कि महाराष्ट्र से हैं। जी अजय जी, पूछिए अपना सवाल।
हाँ नमस्कार मैम, पंडित जी सादर चरण सर।
नमस्कार।
सदैव प्रसन्न रहे अजय जी।
पंडित जी मैं दो सवाल कर सकता हूँ आपसे?
जी
हाँ, दो सवाल कर सकता हूँ।
हाँ जी, थोड़ा जल्दी कीजिए।
सबसे पहला सवाल है मेरे भाई के लिए। मेरे भाई का नाम अभय शर्मा है, जिसकी डेट ऑफ बर्थ है तेईस नौ उन्नीस सौ नवासी।
हम्म हम्म हम्म
शादी नहीं हो रही है, बहुत दिन से ट्रायल कर रहे हैं।
हम्म
और दूसरा है मेरे एक दोस्त के लिए।
एक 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 प्रश्न का पहले उत्तर दे दे।
एक समय पर एक सवाल ही पूछिए।
हाँ, अगर हम हम इनके विवाह के बारे में बात करें तो बृहस्पति की कहीं ना कहीं युति इनके लिए ठीक होती बनती नहीं दिखाई दे रही है।
जी जी।
अगर हम इनके लिए बृहस्पति से जुड़ा हुआ उपाय करें तो इनको चाहिए कि बृहस्पतिवार के दिन ये सात केले के वृक्ष एक ही दिन पे लगाएँ। ध्यान रहे, राहु काल को हम उस दिन अवॉइड करेंगे। हमें बृहस्पतिवार के दिन सात केले के पेड़ एक ही दिन में लगाने हैं, थोड़ी थोड़ी की दूरी पर। अब आप दू, दूसरा प्रश्न कर सकते हैं।
मेरे एक मित्र हैं गजेंद्र तिवारी, जिनका जन्म तारीख है बाईस आठ बयासी।
नाम बताएँ।
गजेंद्र तिवारी
गजेंद्र तिवारी।
जी।
बाईस आठ बयासी है। सर पंडित जी मतलब इतनी ज्यादा तकलीफ है कि उनकी अभी एक चौदह साल की लड़की वो एक्सपायर हो गई। उन पे लगभग नौ से दस लाख का कर्जा हो चुका है। मतलब एकदम बंदा डिस्ट्रॉय होने की लाइन पे आ गया, मतलब खुद नहीं समझ सकता कि वो क्या कर सकता है। मैं उसके लिए कुछ जानना चाहता हूँ, कोई उपाय या कुछ ऐसा।
इनके लिए एक बहुत ही अच्छा और ये समझिए कि क्विक रिलीफ देने वाला उपाय है। इनको चाहिए कि ये माँ भद्रकाली की उपासना करें और अगर उपासना करने का समय इनको नहीं मिल पाता है तो इनको चाहिए कि नित्य प्रति ये माता भगवती के मंदिर में जा करके वहां पर एक लाल फल अवश्य चढ़ाएं, एक अनार चढ़ाएं और ऐसा करने से इनको निश्चित तौर पर लाभ होगा। और माता देवी से उनके सामने लाल फल चढ़ा करके वे इस चीज का आवाहन करें वहां पर देवी का, और उनसे प्रार्थना करें कि हे माँ भद्रकाली, हमारे जीवन में जो भी समस्याएं हैं, जिस तरह से आपने महिषासुर का विनाश किया उसी प्रकार हमारे जीवन में महिषासुर के समान समस्याएं उत्पन्न हो गई हैं, उनका विनाश करिए। ऐसा करने से आपको निश्चित तौर पर लाभ होगा। जो भी समस्याएं इनके जीवन में उत्पन्न हो रही हैं वे निश्चित तौर पर दूर हो जाएंगी। उनके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और बहुत बहुत आशीर्वाद।
तो बहुत बहुत धन्यवाद अजय जी हमारे साथ फोन लाइन पर बने रहने के लिए। तो बात यहाँ पे थोड़ा वास्तु की करेंगे कि वैवाहिक जीवन से की शुरुआत करने से पहले जो वास्तु घर का होता है, क्या उसमें कुछ तब्दीलियां आनी चाहिए विवाह के पर्यंत?
बिल्कुल आनी चाहिए, बिल्कुल आनी चाहिए।
जी
देखिए, वास्तु का हमारे जीवन पर एक विशेष प्रभाव पड़ता है। देखिए, दिशाओं का प्रभाव पड़ता है और उसके अलावा जो एनर्जीज होती हैं उसका प्रभाव पड़ता है, कमरे में जो प्रकाश होता है उसका प्रभाव पड़ता है।
ये तो है। हम्म हम्म
इसलिए हमें ये हर एक चीज का बड़ा ही विशेष ध्यान रखना चाहिए। हम जिस कमरे में बहू आती है उसमें हमें जिस समय बहू हमारे घर में एंटर कर रही हो तो हमें इस चीज का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि कोई भी नकारात्मक बात उस समय पर नहीं होनी चाहिए। उसके अलावा जब भी बहू हमारे घर में एंटर करे तो सबसे पहले उससे हमें भगवान का पूजन कराना चाहिए, भगवान गणेश का पूजन कराना चाहिए और उसके अलावा माता सरस्वती, माता लक्ष्मी और माता अन्नपूर्णा, इन तीन देवियों का पूजन बहुत जरूरी है।
हम्म
क्योंकि सरस्वती माँ की पूजन करने से अगर बहू हमारे घर में आई है तो सभी के मन में आप ये समझिए कि माता बुद्धि में माता सरस्वती निवास करेंगी। उसके अलावा माता लक्ष्मी भी निवास करेंगी, जिससे हमारे परिवार में धन संपदा ये सब बनी रहेगी। और माता अन्नपूर्णा जो र, जो रसोई में पूजन होता है, रसोई में हमें माता अन्नपूर्णा का पूजन कराना, जिससे हमारे घर के भंडार हमेशा भरे रहे और कोई भी वास्तु दोष होगा तो इन तीन देवियों के पूजन से हमारे घर का वास्तु दोष दूर होता है और सकारात्मकता हमारे घर में बढ़ती है।
तो जैसा कि देखा आपने, आज हमें पंडित जी से बहुत सारी बातें जानने को मिली। विवाह से रिलेटेड, विवाह के विषय में हमने बहुत सारी बातें जानी कि किस तरीके से घर में क्लय क्लेश को कम करा जा सकता है, पति पत्नी के बीच में अगर सामंजस्य ठीक से ना बैठ रहा हो तो उसको कैसे बैठा सकते हैं, किस देवता की पूजा करने से हमें क्या लाभ आ, मिल सकता है, इस तरह की कई बातों पर हमने चर्चाएं की। आज का ये हमारा कार्यक्रम यहीं खत्म होता है। फिर अगले रविवार आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए देखते रहिए केन्यूज़, खबरों का सारथी।